परणाव, एक विन्नती है आपसे, कही है राचन? पिछले कई दिनों से तुम्हारे पिताश्री को शांती नहीं मिली, उनके लिए पूजा करने हो, यग्य संपन करना हो, आप तो परम ग्यान का सवरूप है, तो विन्नती है आपसे, कि पूजा विधी आपे के हातों से हो, जो मेरे पिताश्री तक पहुचे है, उने मुक्ती म जीवन मरन के इस चक्र से, वो बॉक्ष भारे, अवश्य राजा, आप मिट्टी के दो घड़े मंगवाईए, एक में घी भरवाईए, और एक घड़े में कंकट पत्थर भरवाईए, और उन दोनों घड़ों के मूँ, कपड़े से बनवा दीजे, और उने लेके नदी के त महराज, अब आप इन डोनों क्टो को पानी में डाल दीजए, और आप इन दोनों क्टो को पानी में डाल दीजे, और न अवि, अवि, k महाराज, अब इन दोनों घड़ों को आप तोड़ दीजी. महाराज, अब आप ध्यान से दीखिए, कि उपर उर पानी पा तैरने लगा. अब बताईए, मेरे या किसी और के पुजा पाठ करने से, क्या ये घी नीचे बैठ सकता है? असंभव, ये तो घी का स्वभावी दे. सत्य कहाब, उसी प्रकार, किसी भी पूजा पाठ, विधी विधान, कर्म कांड के द्वारा, पानी के अंदर डूबेवे खंकड पत्थर, क्या उपर आ तैर सकते हैं? नहीं बुद, ये तो प्रकर्ती के नियम के विदुद हैं, तो हम प्रकर्ती से भिनन कैसे हूँ, हम भी तो प्रकर्ती का ही रूब हैं, सत्य कहाब, एक सत्य ये भी है राजा, जदी हमारे उर्वजों ने अपने जीवन काल में कंकड पत्थर वोएं, दुश कर्म कियें, त तरह नीचे बैठ जाएंगे, और यदि उन्होंने अपने जीवन काल में सब कर्म कियें, तो स्वभावी की घी की तरह उपरा तैरने लगेंगे, जब होएंगे, वही काती, परन्तु इस शरीर रूपी जीवन काल में ही नहीं, अपिदु, इस शरीर रूपी जीवन काल के पश्चात वाली यात्रा में भी, हम जैसे कर्म करेंगे, वैसा ही फल मिलेगा, अब बताइए, इस प्रकरती के नियम को, कोई पूजा पाठ, कर्मकान, विधी विधान, यग्य हवन, मिटा सकता है, जाजन, मैं भी इसको नहीं बदल सकता, केवल अच्छे कर्म ही मनुष्य की मुक्ति का धुआर खुलेंगे, कैसी तलवार है आपके हाथे में, जो एक शण में सारे जूट कार्टी, किवल ज्यान को प्रकाशित करती है, जाजाने कितने जन्मों और भठकता है, यदि आपकी गिर्पाना होते है, इस एक शण में, आपने अद्रिश्य तलवार से, मेरे आंकार का सर भी काट दिया, धन्य है प्रभाद।